Bihar सरकार की तरफ से एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है, gyandeep portal, और इस पोर्टल के माध्यम से बहुत सारा लाभ यहाँ पे मिलने वाला है और इस पोर्टल के लिए जो ऑनलाइन आवेदन है वो भी आप लोग यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। तो आज मैं आप लोग को जो है gyandeep portal के बारे में जानकारी देने वाला हूं कि इसमें क्या-क्या फायदा मिलने वाला है और किस तरीके से आप लोग को जो ऑनलाइन आवेदन है वहाँ पे करना है, क्योंकि सरकार की तरफ से जो है इसको लेकर जो है ऑफिशियल जो नोटिस है वो भी आप लोग यहाँ पे जारी कर दिया गया है और डेट आप लोग यहाँ पे दे दिया गया है कि किस तारीख से लेकर किस तारीख तक आप लोग यहाँ पे जो अप्लाई है वो आप लोग यहाँ पे चलने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आप समझिए कि gyandeep portal क्यों बनाया गया है और इसका लाभ आप लोग को क्या-क्या होने वाला है। तो सरकार की तरफ से एक नियम बनाया गया है कि हर एक जिले में जो भी निजी स्कूल हैं उनमें जो 25% आप लोग का सीट है उसको आरक्षित किया जाएगा, यानी कि उसको रिजर्व किया जाएगा और जो भी यहाँ पे जो है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्र होते हैं उनका जो एडमिशन है वहाँ पे करवाया जाएगा। यानी कि मान लीजिए कि आप लोग का यहाँ पे जो परिवार है वो आर्थिक रूप से कमजोर है, तो ऐसे में सरकार आप लोग को मौका दे रही है कि आप लोग जो है इस पोर्टल पे Online Apply कीजिए। Online Apply करने के बाद सरकार की तरफ से आप लोग को जो निजी स्कूल में यानी कि जो Private स्कूल है उसमें आप लोग वहाँ पे एडमिशन करवाया जाएगा और उसमें आप लोग को पढ़ाई करने का जो मौका है वो यहाँ पे मिलने वाला है। मान लीजिए कि आपके जिले में जो है डीएवी स्कूल है और डीएवी में अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो ऐसे अगर आप नॉर्मल एडमिशन लेने जाइएगा तो वहाँ पे जो है आप लोग को प्रॉब्लम हो जाएगा, वहाँ पे बहुत सारा खर्च लगता है, बहुत ही ज़्यादा जो यहाँ पे फी है वो आप लोग यहाँ पे होता है। लेकिन अगर आप gyandeep portal के माध्यम से Online Apply करते हैं तो 25% जो सीट आप लोग यहाँ पे बचा हुआ है उसमें जो है सरकार आप लोग यहाँ पे एडमिशन करवा देगी। यानी कि सरकार के तरफ से आप लोग को जो है Private स्कूल में पढ़ाने के लिए यहाँ पे जो है नया पोर्टल आप लोग का लॉन्च किया गया है। तो अगर आपका जो परिवार है वो आर्थिक रूप से कमजोर है तो जरूर आप जो है इसमें अप्लाई कीजिए। इसमें जो है किसी भी कैटेगरी के जो छात्र हैं वहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे जो है आप लोगों का क्राइटेरिया बस इतना है कि आपका जो पारिवारिक आय है वो 2 लाख रुपए तक यहाँ पे होना चाहिए, उससे ज़्यादा अगर होगा तो आप जो है इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाइएगा। तो बस यही जो है आप लोग यहाँ पे कंडीशन है, बाकी किसी भी कैटेगरी के जो छात्र हैं वो जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आप लोग को जो है पूरा डिटेल में दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप लोग का जो है जानकारी निकल के आया हुआ है, कौन-कौन से छात्र अप्लाई कर सकते हैं, क्या आप लोग का जो है एलिजिबिलिटी रहने वाला है, क्या डॉक्यूमेंट आप लोग का लगने वाला है, हर एक चीज़ मैं आप लोग को जो है ऑफिशियल जो नोटिस जारी किया गया है उस नोटिस के माध्यम से दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोग को नोटिस दिखाता हूँ और बताता हूँ कि किस तरीके से आप लोग का जो एडमिशन है वो यहाँ पे होने वाला है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने जो पोर्टल है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है। इसका नाम रखा गया है gyandeep portal और इसी पोर्टल के माध्यम से आप लोग को जो Online Apply है वो यहाँ पे करना है। सबसे पहले आप जो है इस पोर्टल के बारे में जानिए, इससे आप लोग को लाभ क्या होने वाला है वो आप समझिए। तो हमारे पास जो है ऑफिशियल जो नोटिस है वो नोटिस पड़ा हुआ है जो कि सरकार की तरफ से यहाँ पे जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए शिक्षा विभाग की तरफ से आप लोग को सूचना दिया गया है कि gyandeep ऑनलाइन पोर्टल जो है आप लोग यहाँ पे चालू किया गया है और ये जो है उसका लिंक रहने वाला है। यहाँ पे देखिए लिंक आप लोग का दिया हुआ है और यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि 2009 की धारा बारह वन सी के तहत प्रस्वीकृत प्राप्त निजी विद्यालयों में अलाभकारी समूह यानी कि डीजी एवं कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस श्रेणी के विद्यार्थियों के शैक्षणिक सत्र 2024-25 के लिए नामांकन की प्रक्रिया प्रारंभ की गई है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि वैसे लोगों को जो है इसमें लाभ दिया जाएगा जो कि आर्थिक रूप से कमजोर हैं। अगर आप जो है ईडब्ल्यूएस से भी आते हैं तो भी आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, साथ में अन्य किसी कैटेगरी से हैं तो भी आप इसके लिए जो है अप्लाई कर पाइएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए जानकारी दिया गया है कि इसके अंतर्गत जो है आप लोग का 25% जो आप लोग का यहाँ पे सीट है वो हर एक निजी स्कूल में यानी कि Private स्कूल में आप लोग यहाँ पे जो है आरक्षित रहने वाला है और उसी सीट पे जो आप लोग का एडमिशन है वहाँ पे होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसके बारे में और जानकारी दिया हुआ है कि कब से कब तक आप लोग का आवेदन होने वाला है। तो आप लोग का जो आवेदन है वो 1 जून से यहाँ पे शुरू कर दिया गया है और 16 जून तक आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। उसके बाद स्कूल का जो आवंटन है वो 18 जून से आप लोग का शुरू होगा और 19 जून तक आप लोग का जो स्कूल है उसको यहाँ पे जो है अलॉट कर दिया जाएगा। उसके बाद जो चयनित विद्यार्थी होंगे उनका वेरिफिकेशन और जो आप लोग का एडमिशन है वो 20 जून से लेकर 30 जून के बीच में यहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए कि कौन कौन छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी दिया गया है। सबसे पहले अलाभकारी समूह जो रहेंगे इस समूह के अंतर्गत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक समूह के जो बच्चे हैं जिनके माता पिता का जो वार्षिक आय जो है 1 लाख रुपए से कम है तो वो लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यानी कि अगर मान लीजिए आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से आते हैं, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आते हैं या फिर अल्पसंख्यक समूह से हैं, तो आपका जो पारिवारिक आय है वो 1 लाख रुपए से कम होना चाहिए, तो आप लोग यहाँ पे जो आवेदन है वहाँ पे लिया जाएगा। उसके बाद जो कमजोर वर्ग यानी कि जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं उनमें जो है उनके माता पिता का जो वार्षिक आय रहेगा वो 2 लाख रुपए से कम होना चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में आयु सीमा की बात करें तो वैसे विद्यार्थी जिनका आयु जो है 1 अप्रैल 2024 तक 6 साल से ज्यादा है या फिर जो है 2 अप्रैल 2016 से 1 अप्रैल 2018 के बीच में जन्म हुआ है तो वो बच्चे यहाँ पे जो है इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप लोग डेट ऑफ बर्थ देख लीजिएगा कि आप लोग का जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2 अप्रैल 2016 के बाद और 1 अप्रैल 2018 से पहले का है, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। तो ये जो है आप लोग का योग्यता हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए और भी जानकारी है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो डॉक्यूमेंट में जो है आप लोग का जन्म प्रमाण पत्र लगने वाला है। उसके बाद यहाँ पे जो है आंगनबाड़ी से अगर आप लिखवा लेते हैं तो भी आप लोग यहाँ पे जो है काम हो जाएगा। साथ में उसके बाद जो है जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र आप लोग यहाँ लगने वाला है। फिर डेमोसाइल आप लोग यहाँ पे लगने वाला है, यानी कि आवासीय प्रमाण पत्र आप लोग यहाँ पे लगाना होगा। फिर माता पिता का जो आधार कार्ड है वो आप लोग यहाँ पे लगने वाला है। फिर बच्चे का जो आधार कार्ड है वो भी आप लोग यहाँ पे लगने वाला है। अगर बच्चे का आधार कार्ड नहीं है तो जब एडमिशन करवाएंगे उस समय जो है वो आधार कार्ड यहाँ पे दिखाएंगे, इसके बारे में आप लोग का जानकारी दिया हुआ है। साथ में माता पिता या अभिभावक का जो मोबाइल नंबर है वो आप लोग यहाँ पे लगने वाला है और जो फोटो है बच्चे का वो फोटो आप लोग यहाँ पे लगने वाला है जो कि 50 केबी से कम में रहेगा। तो ये आप लोग का डॉक्यूमेंट हो गया। अब डॉक्यूमेंट के बाद यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि आप लोग को आवेदन किस तरीके से करना है। तो मैं डायरेक्टली आप लोग को दिखा देता हूँ कि आप लोग को आवेदन कहाँ से करना है, किस तरीके से आप लोग को जो लिंक है वहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो पोर्टल है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है। इसका जो लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कॉमेंट में मिल जाएगा, तो वहां से क्लिक करके आप जो है इस पोर्टल पर आ सकते हैं। नहीं तो आपको करना क्या है, आप सीधे अपने गूगल में जाइएगा और गूगल में जाकर लिखिएगा वाई टी डी सी। मान लीजिए आप अपने फोन में कर रहे हैं तो फोन में क्रोम होता है, क्रोम आप यहाँ पे ओपन कीजिएगा और लिखिएगा वाई टी डी सी। यहाँ पे देखिए जो आप लोग का लिखा हुआ है सेम टू सेम आप लोग को लिखना है। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे चले आना है। फिर यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे gyandeep लिखकर जो है सर्च कर सकते हैं।
नहीं तो यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट sarkariyojana का ऑप्शन है, sarkariyojana में चेक कीजिएगा Bihar gyandeep portal 2024, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो पोस्ट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप लोग को नीचे आना है, मैंने जो पूरा जानकारी दे रखा है, आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग का ऑप्शन है, फॉर Online Apply का लिंक है, क्लिक पे आप क्लिक कीजिएगा तो ये जो पोर्टल है वो आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे रजिस्टर नाउ का जो ऑप्शन है इस पर आपको जो है क्लिक करना है और अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो आप लोग यहाँ पे करना है। सबसे पहले पेरेंट्स का यहाँ पे जो डिटेल यानी माता पिता का जो डिटेल है वो आप लोग यहाँ पे डालना है, फिर स्टूडेंट का यहाँ पे डिटेल आप लोग को डालना है और नेक्स्ट पे जो आपको क्लिक करना है। इस तरीके से आप लोग को जो फॉर्म है उसको यहाँ पे फिल करना है। तो इस तरीके से आप लोग जो फॉर्म है उसको यहाँ पे भर सकते हैं, मैंने आप लोग यहाँ पे जानकारी दे दिया है। तो अगर आप जो है Private स्कूल में पढ़ना चाहते हैं, सरकार की तरफ से आप लोग को एडमिशन करवाया जाएगा, सरकार की तरफ से आप लोग को जो है उस Private स्कूल में पढ़ाया जाएगा। तो अगर आप जो है Private स्कूल में पढ़ना चाहते हैं तो ये आपके लिए अच्छा मौका है। आप लोग को जो है बहुत ही अच्छा सुविधा दिया जा रहा है कि आप लोग को सरकारी स्कूल में जो है एडमिशन का मौका यहाँ पे दिया जा रहा है। तो इस तरीके से अपडेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है, मैंने आप लोग को यहाँ पे दिखा दिया है।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों कि किस तरीके से आप लोग का जो एडमिशन है वहाँ पे होने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी रहने वाला है, क्या आप लोग का डॉक्यूमेंट लगने वाला है, कहाँ से आप लोग को Online Apply करना है, सब कुछ मैंने आप लोग को जो है डिटेल में दिखा दिया है। तो अगर आप जो है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग वाले छात्र हैं तो ऐसे में आप जो है जरूर इसमें अप्लाई कीजिए, ताकि आप लोग को जो Private स्कूल होता है उसमें पढ़ने का मौका मिल सके और उसमें जो है बहुत ही कम खर्च में सरकार की तरफ से आप लोग को जो है पढ़ाया जाएगा। तो ये जो है आप लोग यहाँ पे नियम लागू किया गया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, subscribe कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।